दोस्तों गैलेक्सी M32 का जो एंड्रॉइड 12 का बीटा अपडेट है वो पिछले दो महीनों से लगभग चल ही रहा है और बहुत सारे कमेंट्स मुझे डेली देखने को मिलते रहते हैं कि भाई जो इसका अपडेट है वो कब तक आएगा, because इतनी लंबी टेस्टिंग सैमसंग अपने किसी भी फ़ोन की नहीं करता है। Because जो सैमसंग के फ्लैगशिप स्मार्टफोन्स हैं उनकी एक बार टेस्टिंग हो जाती है तो उसके बाद मे बी एक या डेढ़ महीने के अंदर अंदर जो अपडेट्स हैं बाकी जो मिड रेंज स्मार्टफोन्स हैं उनके लिए आ जाती है। अब फ्लैगशिप स्मार्टफोन्स के लिए तो मान लेते हैं भाई कि एंड्रॉइड ट्वेल्व थर्टीन की जो अपडेट है उसके लिए हमें दो या तीन महीने लग जाते हैं, लेकिन गैलेक्सी M32 जो कि मिड रेंज स्मार्टफोन है या बजट रेंज का स्मार्टफोन है उसमें भी काफ़ी टाइम सैमसंग ने लगा दिया हुआ है। तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि क्यों ऐसा हो रहा है, क्या कारण है और जो अपडेट है वो क्यों डिले हो रहा है, साथ ही आपको कब तक अपडेट देखने को मिल जाएगा। तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी कंप्लीट। आप इस वीडियो को देखिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि जब भी वीडियो आएगी तो उसकी इन्फॉर्मेशन आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी। गाइस देखिए, जब गैलेक्सी M32 के लिए एंड्रॉइड 12 का बीटा अपडेट का जो एनरोलमेंट है वो स्टार्ट हुआ था तो उस टाइम मैंने आपको वीडियो भी बिल्कुल दी हुई थी और आपको बताया था कि जो अपडेट आया है तो उसके साथ क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं और जो दूसरा अपडेट भी आया था उसके साथ हमें क्या-क्या सोल्यूशन देखने को मिल गए हैं। उस बात तक तो ठीक है, because काफ़ी लिमिटेड ही स्टॉक्स थे या काफ़ी लिमिटेड सीट्स थी जिन लोगों को एंड्रॉइड 12 का बीटा अपडेट मिला है और मैक्सिमम जो लोग हैं उनको अपडेट अभी तक नहीं मिला है। तो हमारा यही क्वेश्चन है कि आखिरकार अपडेट डिले क्यों हो रहा है। तो बीच में आपने एक हिंट यहाँ पर जरूर देखी होगी कि जो सैमसंग है वो अपने बीटा अपडेट को एंड बिल्कुल बार बार किए जा रहा था। ये चीज़ हमने दूसरे बीटा अपडेट के साथ भी देखी। जब बीटा अपडेट एंड हुआ तो उस टाइम मैंने समझा कि एंड का मतलब तो एंड ही हुआ ना, कि ख़त्म हो गया है बीटा अपडेट, कंप्लीटली फिनिश हो गया है, तो उसके बाद हमें स्टेबल देखने को मिल जाएगा। लेकिन नहीं, फिर से हमें जो अपडेट है वो देखने को मिला और उसके बाद एक बार फिर से सैमसंग ने बीटा अपडेट को एंड किया और उसके बाद एक बार फिर हमें तीसरा बीटा अपडेट यहाँ पर देखने को मिला। चलो उस टाइम तक तो ठीक है, तीसरा बीटा अपडेट को भी आए हुए काफ़ी टाइम हो गया, लेकिन अभी कुछ टाइम पहले की बात है, I think एक हफ्ते पहले की, उस टाइम मैं चेक कर रहा था कि हाँ भाई अपडेट का क्या सीन है, तो यहाँ पर भी सेम बीटा एंडेड दिखा रहा था और उसके दो दिन बाद देखो तो फिर से जो बीटा अपडेट है वो सैमसंग ने शुरू कर दिया। तो मतलब काफ़ी पजलिंग वाला गेम यहाँ पर सैमसंग बिल्कुल खेल रहा है और मुझे लगता है कि कुछ ऐसे मेजर बग्स इस अपडेट के साथ हैं जो कि सैमसंग फिक्स नहीं कर पा रहा है अभी तक। Because जो कॉलिंग से रिलेटेड एक सबसे बड़ा बग है जो कि मुझे आया पहले अपडेट से था और अब तक सोल्व नहीं हुआ, कि जो भी कॉल्स मेरे फ़ोन पे आ रही हैं वो सिर्फ चार या पाँच ही रिंग्स बजा रही हैं और उसके बाद मेरा फ़ोन ऑटोमेटिकली ही कट हो जाता है। तो ये काफ़ी बड़ा इशू है और सैमसंग इस पर डेफिनेटली अभी काम कर रहा है। इससे रिलेटेड जो नेटवर्क के इशूज़ हैं वो भी हमें देखने को मिल रहे हैं, जो स्मूथनेस है उसमें इंप्रूवमेंट तो हुई है, लेकिन अभी फुल्ली ऑप्टिमाइज्ड के लिए स्टेबल का इंतज़ार बिल्कुल करना होगा। और इसी के साथ ही और ढेर सारे इश्यूज हमें एंड्रॉइड 12 बीटा अपडेट के साथ देखने को मिले हैं। तो हाँ, ये चीज़ हम एक्सेप्ट कर सकते हैं कि कुछ इश्यूज हो सकते हैं जो कि सैमसंग अभी फिक्स कर रहा है, लेकिन हम यूज़र्स ने फ़ोन परचेज़ किए होते हैं तो हम ये नहीं चाहेंगे कि इतना डिले किसी भी अपडेट के लिए हो। अब ये दिक्कत हमारी नहीं होती है, आप भी जानते हैं, और कंपनी को इसे सोल्व करके बिल्कुल देना ही पड़ता है। बाकी ऐसी मैं उम्मीद करूंगा कि जो अपडेट है हमें विद इन वीक देखने को मिल जाए। विद इन वीक तो मिलना चाहिए, बिकॉज जो ऑफिशियल जून के लिए स्टेटमेंट थी वो सैमसंग की है, तो जून के लिए आप जानती हैं लगभग एक हफ्ता रहा है और उसके बाद जून का महीना भी ख़त्म होने वाला है, तो उसके बाद जो है अपडेट काफ़ी डिले हो जाएगा। तो मुझे लगता है कि जून के एंड तक आपको एटलीस्ट वेट कर ही लेना चाहिए, बिकॉज हम ये चीज़ मान सकते हैं कि कुछ ऐसे बग्स होंगे, बिकॉज अगर सैमसंग अपडेट अभी जल्दी दे दे तो स्टेबल का इंतज़ार हमें ज़रूर करना चाहिए, बिकॉज जो बग्स हैं वो एटलीस्ट फिक्स हो जाएँ, ताकि हम थोड़ा सा अगर वेट भी कर रहे हैं तो वो थोड़ा सा हमारे लिए बेनिफिशियल वाली बात बन जाए। बाकी मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जून के लिए जैसा कि सैमसंग ने स्टेटमेंट की है तो ज़रूर इस हफ्ते जो है ये अपडेट हमें देखने को मिल जाएगा और जून के एंड तक आते आते आपको अपडेट की गुड न्यूज़ देखने को मिल जाएगी। बाकी आप वेट कीजिए, सभी वीडियोस आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। फाइनल इसका जो रिव्यू है मैं आपको करके देने वाला हूँ। उसके बाद हम एंड्रॉइड 13 की तरफ भी बढ़ने वाले हैं, तो उसकी वीडियोज़ भी आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर मिलती रहेगी। बाकी इसके बारे में आपका क्या ओपिनियन है इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और आपसे मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ।